जल्द ही आँखों की रोशनी लॉट आएगी जल्द ही आएगी झालिक यूजब दो खता हुण dif druたष स्थमुल्ड़ा को ठुप है को तो 95 फम concोना जो कि अिरून धर भीजून एकऴानार के लुचूना क स्व bragड़ क保守ñसा नी तो 9 मों अर्म करोंपाना है लिए भूंगे का लेगि का लिए अटर करेंगे का लिए। मैं टोड़र करेंगे अट इसके भाइब तार। उडिया अटर्ली मुझ ए जा बाए। मैं शूरी आप का लाकर दॉक्तर से मिली हम कुछ नी जा में लाओँ मैं वार एठ पूर। को ले कर आऊंगा तुम्हारे डॉक्टर को जेल में भेज़ोंगा तेरी बेहन को जो मेडिसिन दी है वो इलीगल है यार राइट और क्या कहा था तुने पुलिस को कंप्लेंट करेगा हमारा हॉस्पिटल बंद करवाएगा इतनी हिम्मत आ गई तुछ में ये मेरा सपना है दस साल की मेरी महनत है तू नहीं तोड़ सकता इसे तू क्या हूँ बलकि कोई भी सन नहीं ये तो मर गया अब क्या करें ये एक एक्सिडेंट है रिपोर्ट बना कर केस क्लोज कर दो क्रिस्टीन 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 थैंक्यू सर मेरे बड़े भाई की आँखों की रोश्णी आने का मतलब सिर्फ उनकी अकेली की रोश्णी आना नहीं है बलकि हमारे पूरे ग्रूप में रोश्णी का च्छा जाना है हमने बहुत कोशिश की लेकिन काम्याब नहीं हुए पर आपने जो किया है वो एक चमतकार की तरह है आपका धन्यवाद कैसे करूं समझ में नहीं आरा हमारी खुशी के लिए ये 5 मिलियन यूरोज रख लीजे इसलाम जो में काम होता था, वो इलिगली काम होता था, इसके पेचे जो भी है, जल से जल पकड़े जाएंगे मानव कंपर पुलिस बहुत अलर्ट हो चुकी है, लेकिली उन्हें कोई जानकारी नहीं मिली है, अब हम ही ये सब रोकना होगा, पर इतना प्राफिट देने वाला उपरेशन हम छोड़ भी नहीं सकते, क्या करें, कुछ भी समझ भी नहीं आ रहा है घवराओ मत, इस प्रोजेक्ट को मैं एक देश में लेकर जाओंगा, और वहीं से उपरेट करूंगा, वहाँ सारे रूल्स और रेगुलीशन्स है, लेकिन एक रूल हर कोई फॉलो करता है, उप्रेक दरूल्स मेरा नाम काल्यान है सर, पर मेरे दोस्त मुझे पीके कहता है पीके, मतलब पवन कल्यान क्या, पागल कल्यान सर, बीएडिस मतलब डिस्कंटिन्यूट सर, वैसे भी कोई रिस्क नहीं है सर, चांस देकर देखे, तुम्हें चांस देने लिए पीके, हमारे ओफिस से किसी को निकलना पड़ेगा, वो मैं भी हो सकता हूँ, वो क्यू जान में है, इसलिए तुम्हें उनका बॉस बदगर के यहां बैठाओ, तुम्हें रखलूँगा तो, मेरा निकमापन तुम्हारे समझ में आ जागा, समझ रहे हूँ, और गया हुआ पल वापस नहीं आता, तुम्हें बगार देकर खुद को धोखा देना जरूरी है क्या पीके तुम जा सकते हो, यहां से निकल लो सर, कोई बात निया, आपने मुझे नौकरे नहीं दी, पर मुझे कॉन्फिदेंस दिया सर वो कैसे? मुझसे भी बड़े निकमें आराम से जी रहे हैं, तो मैं तो सूपर सेट हो जाओंगा, थैंक यू सर मेरी पढ़ाई के मुताबिक, मुझे स्टीट बैंक में मैनेजर का पोस्ट या किसी कलेक्टर का पोस्ट नहीं मिलेगा, ये तो मैं जानता हूँ, मेरी बस एक एक ख्वाईश है, मैं जो भी काम करूँ, दिल लगा के करूँ मैं मुंबई का नहीं हूँ, यहां जीनी के लिए आया हूँ, मेरा गाउ नासिक है, मेरे माता पिता नहीं है, मेरी दीदी ही मेरी दुनिया है, मेरा जन परवरिश और पढ़ाई सब यहीं हुआ है ये नासिक में मेरा पहला काम था, तुमने क्या पढ़ा किसी ने नहीं पूछा हो, बस पेपर फाड़ना शुरू कर दिया, बहुत फाड़े, पेपर से कवर बनाता था मैं, दस लोगों से होने वाला काम अकिला करता था मैं, इस काम के लिए मेरी दस उंगलिया ही काफे थी, क शुर मेडम, गुटनेट मेडम, प्राबलम सौर्वड, परसो सुब दस बजे तुम्हारा इंटर्व्यू है, लोकेशन साइबर टावर्स, कॉंटेक्ट परसन मेरी, उनका अपॉर्णमेंट मिलना बहुत मुश्किल है, बिना लेट किये ताइम पे पहुँच्छा, मेरी मे सुनिये, मेरी मेडम, से मिलना है, उनसे मिलना है, तो यह क्यों बटक रहे हो, वो यह नहीं मिल सकती, टॉप फ्लोर पर मिलेंगी, मेरी मेडम, अमेजिंग है, एक ही फोन पर जॉब मिल गया, टॉप फ्लोर ही बोला था, पर यहां तो कोई नहीं है, कौन चाहिए भाई साब, मेरी मेडम से मिलना था, मैं चलता हूँ, आप काम कीजिए, तुम्हें परशूर आम ने भेज़ा है क्या, मैं ही मेरी मेडम हूँ, रिजूम लाए हो क्या, रिजूम, रिजूम लाए हो क्या अपने साथ, और यह क्या, डिग्री डिश्कंटिनु है, उपन यूनिवस्री में पढ़के डिग्री कॉंप्लीर कर सकते थे थे न, रहने दो, तुमने क्लास फोर का एक्जाम दिया है न, पास किये हो, आप का मतल यह भगवान, यह मतलब भी नहीं जानते हो, यह रिजूम लेकर तुम्हारे लिए रिकमेंड करने जाओंगी, तो मेरी नौकरी तो गई, पकड़ो, यह सब छोड़ दे यार, मेरी कूरियर कंपनी में वेकेंसी है, कल आकर जॉइन कर ले न, धूप में गुमना पड़ेगा गली-गली घर-घर भटकना पड़ेगा न, यहार, पाइव स्टार होटल में रूम बुक करके बैठ जा, वहीं सब को बुला ले, आकर के ले जाएंगे, पता न, यह सब सुनकर मेरा सर चकरा रहा है, सुनिये साले साब, कल से आपका सर नहीं चकराएगा, नौकरी के लिए की ज़रुरत नहीं है, मेरे फ्रेंड का कजिन हीरो कम विलेन है, एक काम करो, उसे डान सिखा दो, महिने के पचास हजार कहीं नहीं गया है, पचास हजार? टेक फॉर, जाइट! अगर कोई मेरे पास आया, तो उसी को रिस्क होगा, मैं उसके पास जाओंगा, तो उसी को रिस्क होगा, कुछ चल कर रख दूँगा, तेरे साथ फिल्म बनाना हमारा रिस्क है, देखने में भी रिस्क है, रोल कमेरा, एक्शन, टेक 20, क्या हुआ, वन मोर सर, क्या हुआ, ओके सर, अरे गदे मैंने वन समोर नहीं, वन मोर बोला था, एक यह बात रटे जा रहा है, लव सीन करें सर, क्रेन आप, क्रेन आप, जूम, जूम, कट सर, यप, क्यूं कहाँ आपने, क्रेन और जूम कैमरामन को बोला था सर, आपको रही, मैं जो बोलूँगा, वही पैसे चल रहा है, समझ भी नहीं आ रहा है, लड़कियां देखते ही पड़ जा रही है, तुझे नहीं बंदर तेरे पैसे को देखकर पठ रही हूँ, सर, इस बार का डालोक आपका बहुत अच्छा है, सब अच्छा होगा, ठीक है सर, हम समझ गया आपकी बाद, ये कल्यान है, डान्स मस्कर, हाँ, हलो सर, क्यों भाई डान्स अच्छे से कर लेते हो न, सर, हिपप, सालसा, कोची पुड़ी का धकली सब कर लेता हूं सर, ये सर, म कभी नहीं पहचान रहे हो तुम, वो कभी देखा नहीं है न, सर, बुलेट हीरो कहा है, कामोश, बुलेट कहीं एक किलो का होता है, क्या, कॉमन सेंस नहीं है, मैक्जिमम क्या होता है, देखो, वन, टू, थ्री, फोर के उपर ही होगा, क्यों मिस्टर मैनेजर, इसा कहां से पकड़तो लाए, सर, सल्मान और शाहरुक के उपर का डांसर हुम है, मेरी अपनी स्टाइल है, तुम्हें उसे फॉलो करना होगा, तुम्हारी लाइफ सेट हो जाएगी, अरे पर हीरो का है, चार के उपर होगा, नापकर भी बताया था, फिर भी नहीं समने, यहीं हीरो है, सॉरी, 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 मुझे पता नहीं था, आप ही हैं बद्बू, मिस्ट बद्बू, मुझे मिस्टर बद्बू, बद्बू कहकर क्यों बुला रहे हो, है, कॉल में बद्बू, जस्ट बद्बू, बद्बू मतलब ऐसा ऐसा बद्बू नहीं, तुमारे गर का मेर लोगों का प्यारा बद्बू प्रेंस का चहता बद्बू ठीक है बद्बू जी मुझे कौन से गाने पर कोरियोग्राफी फोटोग्राफी मैं देख लूँगा अब मैं जो डांस कर रहा हूं वो देख कर सीख लो बाद में मुझे सिखा देना है हॉँआ सौन वो कमा गया याँ बहग लागिया सर्थ मैं जानता था मुझे डान सिखा सके ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ है अच्छा जी वो शाहरुक और सलमान के पास ऐसा क्या है जो मेरे पास नहीं है यह नहीं है भारत देश के तीनों और समुद्र है पर चौथी और सिर्फ अन्याए अन्याए नाम के यह चार शर्क शब पूरे भारत देश को कलंकित कर रहा है राजनेता अपने देश को ही बेच रहे है और आप लोग खड़े खड़े तमाशा देख रहे है कोई आपका घर बेचेगा तो क्या यूँ ही देखेंगे आपके इस देश से और देश की राजनीती से कोई लेना देना थोड़ी जरे के लिए मिक्सर बन करना परशूरामजी का भाशन चलना है परशूरामजी यहां कर चत्नी बनाएंगे यह हुई नबार ऐसे लोग चाहिए राजनीती में और यह बोलते राजनीती ने चाहिए अगर ऐसा होगा तो देश का उधार कैसे होगा इसी तरह पिछले भाशन में आपको कोई समस्या हो तो आके मिलना कहकर एड्रस दिया था इनोंने और एक अपने नेता लोग है वोट लेने के लिए आते हैं उसके बाद उनका एड्रस हमें डूनना पड़ता है बहन का ये प्रोग्राम देश में आप कौन साब बदलाव लाएगा ये हमें देखना होगा कामेरमेन भासकर के साथ रूही क्या हुआ? सड़ली पेट में दर्ध शुरू हो गया डॉक्टर साब है क्या? डॉक्टर साब अंदर ही है आप गब रहे हैंिने कुछ नहीं होगा आपको सब ठीक हो जाएगा कुछ नहीं होगा बेहन, सेहन कर लो, सब ठीक हो जाएगा सौरी भाई साब, आपकी वाइफ का मिस्कारिच होगी है हाँ, बूलना यर मैं क्या बूलु यर, तुझे ही कोट में गवाई दी नहीं है ओ हो भूल गया यर, सौरी सौरी क्या यर, लॉयर भी इंतसार कर रहे तेरा, तू किदर है यर हाँ, हाँ, ठीक है, मैं बस अभी आता हूँ अलो, अरे, मैं कोट जा रहा हूँ यर, अर्जेंटली गवाई देनी है मुझे तू जाकर, एक कोरियर डिलीवर कर देगा हाँ, क्या का, कोरियर करना है चांस ही नहीं है, सुनना, मैंने तरे लिए कितना कुछ किया है बस एक ही कोरियर यार, फ्लीज है, फ्लीज ठीक है, एरिया कौन सा है, पाली हिल सुनिये, यहाँ काव्या कौन है मैं कस्टमर वं अंदर जाकर पूश लिए यहाँ आया, वही बड़ी बात है अंदर भी जाना पड़ेगा, हलो, अंदर एसी है क्या हमारी दुकान में बल भी बड़ी मुश्किल से जलता है, पावर कट है, थोड़ी देर में आ जाएगा अच्छे टाइम पर आया हूँ मैं बड़े आये, एसी में बैठने वाज़े अंकल, यहां काव्या कोन है, क्यों उनके लिए कोरियर है, उपर जाओ, क्या, जब भी आएगी तो दे दीजेगा, वरना वहां डस्मीन पड़ा न उसमें डाल दीजेगा, कब कहा उपर नीचे यहां वहां जोकर समझ के रखाए क्या, ओटोग्राफ नहीं चाहिए, मैं जिस काव्या के लिए कोरियर लाया हूँ, वो यही है पाली हिल में एक बज़े से दो बज़े तक पावर कट है, लेकिन इसकी शेट तो ऐसे लारा रही है, जैसे पंखा चल रहा हूँ कोकन की ब्रांच में जाने वाला पार्सल डिस्पैच हुआ के नहीं यह चेक करने के लिए कहा था, चेक किया यह तो कभी भी कर सकते हैं यार, बताया हूँ काम टाइम पे होना चाहिए ना, नहीं होता है तो मुझे गुस्सा आजाता है, जानती हो ना, इधर लो, फिर से नहीं करना अंकल, मैं ठहरा छोटा बच्चा, मैं नहीं जानता, लेकिन आप तो बुजग है इसे यहां पठक के क्या फाइदा, नहीं बेटा, ऐसा नहीं करते, यह बिलकुल गलत है, कोरियर जिसके नाम का है, पहले उनको धुनना चाहिए, के हाथ में देकर उनका ओटोग्राफ लेन जो फीलिंग मुझे आ रही है, शायद आपको भी आएगी तो अपना काम बन जाएगा, ज्यादा मत्चिप को, पावर आ चुका है, क्या है? माया ओ माया ये कैसा है जादू, जिगर पे लगा ही तीर प्यार का माया ओ माया ये क्या हुआ है मुझे को, खाए जब से मैं तुझसे मिला, दिल ये तेरे लिए मच ले रे, दिल तेरी और मुझे ले चले रे, अर जिस दिन मिलो तुम ना मुझको दिखती हो तुम ना दिल नहीं लगता ऐयो ऐयो रामा, फ्रेम ये पिवाना, खोई तो संझाए से है ये रोग बुरा फ्रेम तो है ड्रामा, ना दिल को लगाना, फ्याल जिसे हो जाए हो जाए हाल बुरा एक काम करते हैं ना, कूरियर वाला जॉब कर लेता हूँ दूप में गुमना पड़ेगा ना काम मिल रहा है तो धूप छाओं, बारिश कुछ नहीं देखना चाहिए, काम करते रहना चाहिए गली-गली भटकना पड़ेगा रहे तो क्या करूँ, ताज होटल में कमरा लेकर आपको भी वहां रहने के लिए बुला लूँ, समझाए न दिदी सुन तो, उसका मन बदलने से पहले उसे जॉब पर लगा दे ना और हाँ, मेरा इलाका होगा पालेर जिस दिम से, तुझ से मिला, किसी और से, फिर ना मिला पल-पल में, खोया तुझ में, मैं हूँ जहाँ, तू है वहाँ मेरे दिल पे कर दे करम, मिलने तू आ जा सनम हाँ, यकी मेरा तुम कर ला, मरता हो तुझ पे सनम, तुम हो मेरे हम दम ऐयो ऐयो रामा, प्रेम ये दिवाना, कोई तो समझाए से है ये रोक बुला प्रेम तो है ड्रामा, अगल को लगा, प्यार जिसे हो जाए हो जाए हाल बुला हाल जाए हो जाए जाए हाल जाए हो जा दिल में मुझे छोपा लो सपना मेरा सजा लो जीवन में तुमा के अपना मुझे बना लो ये दिल मेरा तुम से कहे तेरे बिना ना जीना अर तुझ को भी है प्यार मन ही मन में मुझे से तुम भी ये कह दो माया ओ माया जिगर पे लगा ये तीर प्यार का माया ओ माया ये कैसा है जादू हाए जब से मैं तुझ से मिला है यो है यो रॉमा फ्रेम ये पीवाना कोई तो संझाई से है ये रोग बुरा फ्रेम तो है ड्रामा मा दिल को लगाना जार जिसे हो जाए हो जाए हाल बुरा इस जाब की वज़े से रोज काविया को मिल पाऊंगा कुरियर के बहाने उससे देख पाऊंगा और सोचा था कि उससे प्यार कर लूँगा लेकिन एक हफता हो गया अभी तक उसका एक भी कुरियर नहीं आया यार कोई कुछ तो भेजो उसे कोई क्यों मैं ही भेज सकता हूँ एर टेल सिंदाबाद एक मिनटा मैं अभी आती हूँ ओ सौरी आप देखे आईने में वो नहीं आएगी ऐसे कैसे नहीं आएगी रोज आती है बुलाइए वो बिजी है मुझे आपसे कवर लेने के लिए काहा है हलो हमारी कंपनी के कुछ नियम है जिसका नाम कुरियर पे हो उसी को देकर आटोग्राफ लेना होता है उसमें क्या है बिजी है ना पांच दस मिनट में आ जाएगी मैं इंतजार करता हूँ दो गंटा लगेगा दो गंटे ना ठीक है पूरा दिन भी जाएगा तो भी मैं इंतजार कर लूँगा बात को समझे उसने देखिए मुझे मेरा काम करने दीजे जाए प्लीज आप जाकर अपना काम सवाली जाए तुमने कुरियर ने लिया उससे वो कहता है तुझे ही लेंच ट्राइम हो गया खाना खाने क्या भटा कराया है अचानक तेरी आवाज लड़की जैसी मस्त है हाई कवर उससे देखर जा सकते थे ना सुन चुटा सो प्राप्लम है बाद में फोन करता हूं कुछ कह रहें थी रिवाइंड प्लीज कवर कवर उससे देखर जा सकते क्यों नहीं गए आपको देखर भी ना कैसे जा सकता हूं मतलब को यह आपको देना पड़ेगा आपका ओटोग्राफ लेना पड़ेगा देखे जैसे की मंदिर की दर्वाजे बंद हो जाते तो पंडित महराज बाहर दख्षिना रखे जाते हैं क्या नई पहले वेड करते ह करते हैं फिर दख्षिना देते हैं ठीक है यह लीजे कुरियर लीजे ओटर ग्राफ दीजे सिंपल अभी अभी हारिया मैडम एह क्या होगिया अभे तू तो ऐसा फील कर रहा जैसे उस लटकी ने रोमेंटिक किस देकर हग करके तुझे गिफ्ट दिया हो लड़की को बिना बता है चुरा के लाया है ना इसे ऐसा पैन सारी दुनिया में एक ही नहीं है ए, सारी दुनिया में ऐसे पेन बहुत होंगे लेकिन ये, ये तो मेरी दुनिया है अच्छा, तो उस लड़की ने खाय हुए चॉकलेट्स के रैपर जैकेट के हूप्स, चूज कर फेका हुआ थमसप का स्ट्रॉउ ये सब भी कलेक्ट कर लेता वेस्ट फेलो, ए, टाइम वेस्ट किये भी न, लड़की को कैसे पठाना ये सोच तभी तो तेरा प्यार, नेक्स्ट लेवर पर जाएगा यार, इस वक्त वो लड़की क्या कर रही होगी उसके पती की साथ खुशी मना रही होगी अभी तो उसके शादी नहीं होई है तु किसकी गर्फृंट के बरे में बूल रहा है मेरी गर्फ्रेंड के बरे में मुझे लगा मेरी गर्फृंड के अपने बाजू वाली मौसी, बल पैदल शिर्डि जा रही है मैं बहि जाओ उनके साथ उतनी दूर चलके जा पाओगे तुम जब राशन के लिए लाइन में खड़ी होती हो तो पेट दर्द हो रहा है, सर दर्द हो रहा है बोलके विस्तर पकड़ लेती हो सुनिए जी, वहां के पेट पर धागा बादने से हमारी मननत जरूर पूरी होगी अगर हमारे नसीब में बच्चे हैं तो जरूर पैदा होंगे कितने सारे डॉक्टर्स के पास जा चुके हैं तुम समझती क्यों नहीं हो ठीक है, तुमारे विश्वास को मैं ठेस नहीं पहुचाऊंगा समल के जाना सुनिए, चिस काउंटर पर कोई नहीं है मैडम जी आप अपना काम करो जाकर कवर ले, अरे वो ना मुझे नहीं देगा तो खुच जाकर ले ले हलो जी, कुरियर दे कर जाओ आज कुरियर देने नहीं आए, कस्टमर बन गया, शार्ट खरीद नहीं है ओके, साइस क्या है खुदी नाप लीजिए, नाप लीजिए ना, ओ नो, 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 फॉटीटु है जी ये रो फॉटीटु का है, जो अच्छा लागता सिलेक कर लो वो शट दीजिए, वो सारे कॉसली है, कस्टमर जो मांगता है वह य दीजिए, प्लीज वो ब्लू दीजिए ना, आपके कपड़ों से मैच हो जाएगे, मतलब कलर अच्छा है, ब्लू पैक कर दीजिए, काउंटर पे जाके बिल पे कर दीजिए, सब वही मिल जाएगा बाइ मिस्टेक एक जीरो एक्स्ट्रा हो गया, देखिए, मैने पहले ही बताय था, सौ देरसो के शर्ट्स इस रो में नहीं है, मेरा मतलब वो नहीं है, मैं बिसिकली कैश कैरी नहीं करता ना, उनली काड्स, ये खादी भंडार नाम की दुकाने यहां, काड्स एक्सेप नह होचु के हो, वेरी गुड, सुपर, जा कर बिल भरेंगे, इस सेट में कैसा लग रहा हो, एक्दम सुपर, वहां क्या देख रहे हो, हाँ, जा कर पेमेंट करो, पेमेंट बाद में करूंगा, पले ट्राय करना है, हलो हलो, ओनली वन शर्ट फुर ट्रायल, ओके, तारी एक ही काविया, कम, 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 इधर आओ, क्या है, ये शर्ट अच्छा है न, देखो, कस्टमर ने चुना हुआ शर्ट देना मेरा काम है, वो अच्छा है ये नहीं है, तास्यो जॉब, इतना गुस्टा क्यों कर रही है, एक बात तो है, मैं आपका बॉइफ्रेंड हूँ, ग अगर मेरी मदद आप नहीं करेंगी, तो मेरा क्या होगा, कैसा लग रहा है, थोड़ा ब्राइट कलर है, एक मिनिट अभी आता हूँ, वो यारा, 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 यू लोगिंग सो ब्राइटे, वो जालावाइटे, चॉइस है तू राइटे, ओ हो, माहिया, सुन तो जरा, कहती है क्या दिल की धणकन, धणकन, ऐसे, तू ला जावा, ऐसे, तू बे में सा, जाना, ओई ना, यार, तेरे जैसा, जैसा, सपनों में जो था देखा, चहरा वो तेरा ही था, आखों में तू ही बसी थी, तू ही दिल में, काली, ये तेरी आखे, महकी, ये तेरी सांसे, मुझको ये तेरी तरफ खीचे, ओ जाना, जादू, तेरी नजर में, खुश्बू, तेरा बदन ये, लागे तू अब सरा मुझे, इस जहान की, लगती है तू नहीं, आकाश से, उतरी है जैसे परी, ओ माहिया, सुन तो जरा, हे काव्या, काव्या, हे काव्या, काव्या, वर वा ग्तिया, है थोड़ी थोड़ी बेच्ञी, थोड़ी थोड़ी पेथ, यदि तू पर लगी है चाने, तू बहु में भर ले, प्यार मुझे कर ले, सब तूने मेरे सा जाले, है काव्या काव्या यू लुकिंग सो प्राइटे तुझा लवाइटे जोईस है तु राइटे तुझको अब है बाना मेरी यही आरजू आभर लू बाहों में तुझे ओ जाना मुझको द्यार करो ना तुमसे रिक्वेस्ट है ये चुलो अब तुम भी मुझे दीवानगी अब तो बढ़ने लगी ये आशकी तेको रंग बलाने है लगी ओ माहिया सुन तो जरा सपनों में जो था देखा चहरा वो तेरा ही था आखों में तु ही बसी थी तु ही दिल में सपनों में जो था देखा चहरा वो तेरा ही था आखों में तु ही बसी थी तु ही दिल में सुनिये डॉक्टर वेमल से मिलना है आप वहां जाके स्लीप भर दीजी मैं बुलाता हूँ कॉंग्रेट्स सब कुछ नॉर्मल है बहार वेट कीजिए डॉक्टर सब आ रहे हैं रिपोर्ट मैंने देखी है कन्फरम है कुछ दिन सम्हल कर रहना होगा सिर्दर दूल्टी होगी तो घबराईएगा नहीं कॉमन है अच्छे से खाना खाईएगा और रेस्ट कीजिएगा सबसे जरूरी बात यह है कि आपको खुश रहना होगा सजेशन के मुताबिक यह टैबलेट्स लीजिएगा डॉक्टर साब दुबारा चेकप के लिए कब आना होगा 21st को सुनिये जी हमारी बहु माँ बनने वाली है इस खुशी के मौके पर सभी पंडितों को बुलाईए और उन्हें दान दीजे वो बहुत खुश होगे मेरी प्यारी बहुत यह फायर बेज़र की गड़िया इस तरह क्यों जा रही है आग लगी है कहा पर? खा दी बहुन मैं गब थे कश राज़र के इस तरह को बहुत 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 झाले बहुत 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 कहा दो के अधने प्योत पूरी तरह से भीगा दिया पुर्ण सारे कप्डे ले गया था अज पानी डाल दिया यह कहीं पागल तो नहीं है सारी बेंजी यह क्या कर रहे हो तुम खादी भावन में आग लगी है वो सांता क्रूज में लगी थी और वहां किया अग कि पुझा दी गई है यहां कोई आग बाग नहीं लगी है फेरी फेरी यह दुआ नूर भाई हा इसके मुपण मरो मरो और मरो भाग गया नहीं पागल कोई कामधाम है नहीं पागलपन करते रहता है मुझ में क्या कमी है उस लड़की को पसंद आने वाले सारे गुण मुझ में है लेकिन यार फिर भी वो लड़की मेरी तरफ देखती नहीं क्या करो समझ में नहीं है रहा प्राब्लम तुझ में नहीं यार उस लड़की में होगा क्या प्राब्लम है पहले हमने जो मॉडल देखा है वो किस तरह का ही यह चेक करना पड़ेगा तूने देखी हुई उस मॉडल में मैनुफेक्चरिंड डिफेक्ट हो सकता है जैसे कि खुछ लड़कियों की जिन्दगी नाम की किताब में प्यार नाम का पेज नहीं होता और शादी नाम का शब्द भी नहीं होता तूने जिस लड़की को देखा है उसे तू पसंद नहीं होगा या वो प्यार को पसंद ही नहीं करती होगी पहले ये जानना ज़रूरी है ये तेरे बस की बात नहीं है तो एक काम कर उसे कुरियर भेज दे मैरिज प्रॉब्लम लव अफ़ेर प्रॉब्लम लव पेलियर प्रॉब्लम सिंदकी से परेशान जात पात प्रॉब्लम मेरा प्लान कामयाब होजा है बस काम कर दे इंसानी प्रॉब्लम के लिए कॉंटाक कीचिए नासा अचलोटी क्या ढून रहे हो वो बाहर जाने के लिए रास्ता ढून रहा हूं अरे दर्वजा तो सामनी है मतलब रास्ता भी वही होगा चलता हूं जी एक्स्क्यूज मी बात करनी है प्लान कामयाब दीदी यहां बहुत सा सामार प्रॉब्लम बोलिये ना मैं यहां तीन साल से काम कर रही हूं ओ हर साल गांधी जयनती के दिन ही मुझे कोरियर आता है ओके इसके बाद पूरे साल में मुझे एक भी कोरियर नहीं आता है ओके कशर से कागज़ दूखा कर उसे कुरियर में डाल की आपका नाम लिगके आपको देने आता हूँ और उस वहाने आपसे मिलने के लिए आता हूं क्या। मेडम मेरे पास भी बहुत सारे काम है। साधिदेस बैंक में जाना है, 11 बजे कमर्शल आफिस में और उसके बाद फिर से बैंक में जाना है, और वहाँ वक्त पे नहीं पहुंचाना तो मेरी वज़े से उनका काम अठक जाएगा, बात करती है, हेलो, मैंने उस सेंसे बिल्कुल भी नहीं का, लेकिन अगर कोई ऐसी आइडिया त से जल्दी निकाल देना, क्योंकि मैं किसी और से प्यार करती हूँ, तुम, मैं भी किसी से प्यार करता हूँ, किसी और से प्यार करती है, मैं भी किसी और का हूँ, ओके, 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 जाएए, किसी और से प्यार करती है, किसी और से प्यार करती है, किसी और से प्यार करती है देश में टाइगर्स और लड़कियों की बहुत कमी हो रही है अगर सौ लड़के हैं तो लड़कियां सिर्फ दस ही है हमारी पसंद की लड़की मिलना मतलब दीवाली या संकरांती में ट्रेंड रिजर्वेशन मिलने जैसा है सोचना बन कर और जाकर अपने प्यार का इजहार कर काविया का मैंने परचाई की तरह पीछा किया है उसका कोई बॉइफरेंड हो इनी सकता अब इंतिजार नहीं करूँगा अब सिर्फ इजहार होगा अचानक तुम्हारे घर पर कुरियर बह्यजाए तो शौक मत हो जाना सारे कुरियर मैं भीज़ता था बिल्कुल सही समझा मैं हाँ काविया तुम्हें पहली बार देखते ही मैं पागल हो गया था तुम्हें रोज देखने के लिए तुम्हारे साथ वक्त गुजारने के लिए मैंने कुरियर बॉय का जाब कर लिया और तुम्हारी वज़े से मुझे ये जाब भी अच्छा लगने लगा है मैं अपने प्यार का इजार करूँ उससे पहले ही तुमने कह दिया कि तुम किसी और से प्यार करती हो तब से मेरी भूख, प्यास, नीन, सब कुछ लड़ गया है मैं पागल हो गया हूँ काविया मैं सिर्फ तुम से प्यार करता हूँ I love you काविया I am sorry, I tried my best आपकी वाइफ का मिसकरेज हो गया है आपने जैसा बताया था मैंने बिल्कुल वैसा ही किया था डॉक्टर फिर भी ऐसा कैसे हो गया प्रेगनेंट वीमेन के लिए हम कितनी भी साधानी किनो बरते मिसकरेज होना, it happens इसमें आपकी कोई गलती नहीं है मैं आपकी परिशानी समझ सकता हूँ I am really sorry एजी, मुझे तो प्यारी से लड़की ही चाहिए मेरी प्यारी बह, हमारे घर में नया महमान आने वाला है बच्चे को मानने वाली बांच, देखो कैसे पत्तर किदरा बैठी है जब से इसने हमारे घर में कतब रखें, तब से साड़े साती हमारा पीछा कर रहा है अपने बच्चे को पेट में ही मार डाला, कल मुहीं इसके पल्स नहीं चल रहे, शादिया मार चुकी है अभी अभी तो इसका एबोशन हो रहा इसने इसा क्यों किया हलो, यह, सर आज मीना का ऑप्रेशन हो चुका है बाकी सारे फॉर्मालिटी इस कंप्लीट हो गए हाँ सर दी, क्या हुआ दी इस वक्त आप सुई क्या हुआ है क्या हुआ अरे कुछ नहीरे, थोड़ा सा सरदर्ध है मुझे कल्यान, अभी एभी क्लीनिक से हारे है हम लोग क्या हुआ है, दी कुछ भी कहनी रही है सब ठीक है ना वो अभी गभराने वाली कोई भी बात नहीं है गुड निउस है तुम्हारी दी प्रेगनेंट है प्रेगनेंट प्रेगनेंट? दीदी, इनके जैसा लड़का नहीं चाहिए एक प्यारी सी लड़की चाहिए ओके प्लीज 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 देए बदमाश सुनो, इसके लिए मिठाई देक रहा है न, वो देक रहा है क्या बात है इसे भी खिला ना जीजु, बारा साल के वाद इस घर में अच्छी ख़बर आईगी चोटे-मोटे हॉस्पिटल में न, चाहे जितना भी ख़चाओ मुम्बई के बड़े से हॉस्पिटल में अच्छे से डॉक्तर के पास जाएंगे डिदी का चेक-प करवाएंगे डिलिवरी भी वही होगी, ओके, सब कुछ फिक्स है क्या बात है? अग्राटिलेशन जीजा जी इतनी अच्छी ख़बर के लिए और रे स्वीट्स मिलेगा जी जु पार्टी दो ना बॉर्णि सर्णि दवाईयों से कुछ बीमारियों का निवारण कर सकते जो दवाईयों से ठीक ना हो, ऑपरेशन से ठीक हो सकता है लेकिन दवाईयों और ऑपरेशन से भी ठीक नहीं होने वारी थोड़ी बहुत समस्याएं अब भी हैं उन्हें कैसे ठीक कर सकते हैं? मैं आप सब को कुछ क्लिपिंग्स दिखाऊंगा ये हैं जयमन के एक बहुत बड़े बिजनस्मैन एक एक्सिडेंट में अपनी आँखों की रौशनी खोचुके हैं मेरे रिसर्च की वज़ा से उनकी आँखों की रौशनी लॉट आई अब 5-6 मीटर तक वो देख सकते हैं ये हैं एक यूरोप के फुटबाउल प्लेयर मैच खेलते वग्स पाइनल कॉड इंजर्ट होनी की वज़ा से बेड रिड़न है जस्ट सप्राइज आज वो चल पा रहा है और इसकी वज़ा है मेरी रिसर्च आपने क्लिपिंग्स में जो देखा वो लोग कैसे ठीक हुए इस रिसर्च का नाम क्या है ये रिसर्च मेडिकल फिल्ड में एक टानिंग पॉइंट है आने वाले कल में मेडिकल साइंस को बदलने वाली एक शक्ती है वोट इस दिस मिरेकल एनिवड़ी डॉक्टर राओ स्टेम सेल्स ये स्टेम सेल्स रिसर्च जो है मेडिकल फिल्ड में एक नया डिवल्लप्मेंट इस विशे पर हम डॉक्टर्स को भी संदे हो सकता है तो इस स्टेम सेल्स बढ़कर पिंड के अंग के रूप में बदल कर कुछ महीनों बाद बच्चे का रूप ले लेते हैं इस अड्वान स्टेज से हमारा क्या फाइदा है हमारी रिसर्च के लिए चाहिए गर्ब के तुरंत पैदा होने वारे स्टेम सेल्स इस विदिन फ्यू डेज अफ प्रेगनेंसी अभी तक आपने जो पेशेंट्स देखें हैं पाकिसल्स, अल्जाइमर्स, ग्रॉनिक निरोलोजिकल डिसॉर्डर से तडपने वाले पेशेंट के शरीर में मार सकने वाले टिश्यूस के उपर इन स्टेम सेल्स को चड़ाने से डेमेज वे सेल्स को चान मिल जाती है इन स्टेम सेल्स के इलावा उनके शरीर में रहने वाले बोन मैरो बच्चे के पैदा होते वक्त उसकी नाभी में भी स्टेम सेल्स होते हैं हमारे पास petal stem cells का ही option बचा है research के लिए 100 से भी ज्यादा stem cells लगेंगे और अगर इतने stem cells पाना है तो conceive होते ही तुरंत abortion हो जाना चाहिए आप जो बता रहे हैं cells के बारे में उसे जल्द से जल्द पाने के लिए उसी particular time में ही abortion होना चाहिए अईसा तो 100 में से एक ही होता है 100 में से 20 से abortion हो जाएं तो इतने कैसे होंगे होंगे नहीं हम करवाएंगे ऐसा period रुपते ही confirmation के लिए ladies हमारे पास आती है अगर वो conceive हुई तो इसे हम उन्हें ताकत की दबा बता कर देंगे हमारी prescription के मताबिक इन tablets के इस्तेमाल से उनकी पेट में बहुत ज्यादा दर्द होगा पेट के दर्द से परिशान होकर वो हमारे पास ही आएंगे तब हम check-up के नाम पर उनका abortion करा देंगे और early stage के pin के stem cells निकाल कर preserve करके यॉरप और western countries में भेज देंगे बट ये इलीगल है सर इस इलीगल समसेंज इस मॉल बट इडिस highly rewarding huge money उनके घरवालों का क्या? क्या फर्क पड़ेगा डॉक्टर? 6 महने तक रोएंगे, बाद में रूटीन हो जाएगा next time period चड़ते ही फिर हमारे पास आ जाएगे अब research के लिए 100 से भी ज्यादा stem cells की जरूरत है एक ही time so I think तकरीबन 50-60 abortion तो करने पड़ेंगे अगर ऐसा सिर्फ मेरे hospital में होगा तो news highlight हो जाएगे media मुझे जीने नहीं देगी तुम कुलाबा में करोगे और तुम बैंड रमे it's a very sensitive matter क्योंकि natural miscarriage भी होता है तो उन stem cells को use नहीं करना चाहिए और इसे worldwide band किया गया है इसके लिए कोई भी doctor हा नहीं कहेगा so keep it very confidential तीसरे किसी को पता नहीं जाना चाहिए इस operation के खत्म होते ही तुम सब के अकाउंट्स में करोडों रुपए जमा हो जाएंगे please take care good luck I'll take care of tennis Sir कल मैं हाफडे से जा सकती हूँ क्यों बैटी मुझे देखने लड़के वाले आ रहे अरे बहुत खुशी की बात है मैडम ये काम उम्र रहते हो जाए तो अच्छा होता है अच्छा वो लड़का काम क्या करता है software company में काम करता है जा बेटी, all the best मेरी तरब से वी all the best तुम काम सभालो बहाप रे इतना बड़ा hospital काफी मेंगा होगा excuse me, हमार अपाइंट मेंट है कहाँ जाना है आगे से first right thank you welcome everything is okay nothing to worry about बड़े डॉक्टर साब से मिलकर जाएंगे वही आपको बता देंगे सब नॉमल है prescription के मुताबिक ये दवाईयां ले लीजिएगा टेके अगे अगर जरूरत होगी तो मैं तुम्हें फोन करूँगा, ओके मेरा नाम मनी राम है मैं कुलाबा के लक्षुई आस्पिटल में वार्ड बॉय का काम करता हूँ घर जरेने का टेम होगी है जल्दिया अरे रुख जा यार जराउक्स निकार रहा हूँ जल्दी करूँगा गरवल हो जाएगा सबको जल्दी रहती है अपर किशोर भाई, मेरा सेलफोन नहीं मिल रहा है अपना फोन दीजिए नेक बर रिंग बजा के देखता हूँ रिंग तो बज़ रहा है, कोई उठा भी ने जाए, कहा होगा साँ में से बीस दी से वाशन हो जाएं तो इतने कैसे होंगे? होंगे नहीं, हम करवाएंगे ऐसा और अल्ली स्टेज्ट के बिंड के स्टेम सेल्स निकाल कर प्रिजर्व करके यॉरप और वेस्टर्न कंट्रीज में भेज देगे मनिराम, तुम इतने रात को? मेरा सेलफोन दूटीए गए राजू, मनिराम कहा है? सर वो चुटी पर है, कुछ काम है तो बताएगे नहीं कुछ ने मैं खुटी पराड कहा है ज़रा डीटेल्स बताएंगी प्लीज ओ, कल की बुकिंग है, एक मिन 5216132 हाँ, कल रात को बुकिंग टाइम खत्म होने के बाद एक आदमी हैं आया था प्लीज सर, इसमें ये मेडिसिन और इसके कुछ डीटेल्स है, ये जूमली हिल में हो चुकी है, हेड ओपिस में भेज़कर डिस्पाइच करना पड़ेगा, ठीक है, मैं देख लूँगा थैंक यू सर आप टेंशन मत लिजिए सर, 20 साल से हम ये बिजनिस कर रहे हैं मेरे खेल से तो अप्टेक्ट, ये सही जगा पर पहुँच गया होगा जिसे नहीं भीज़ना चाहिए, उसी को भीज़ दिया है, उसने, सारी मीडिया इस परशुराम की अक्टिविटीज पर ध्यान देती है अगर इस मामले की खबर सब को पता चल गई, तो मैं तुम और अपना पूरा परिवार, सब के सब बुरी तरह मारे जगे लेकिन मैं होश्यारी से काम कर रहा हूँ, सर शट अप, इस कूरियर के डिटेल्स मुझे फैक्स करो बोलें सर, तुरंद कूरियर सर्वीस में जाओ और हमारे काम का है कूरियर वहाँ पड़ा है वो हर हाल में डिलिवर नहीं होना चाहिए, मेरे हाथ में आना चाहिए, यह परशुराम का मैटर है, और बहुत सेंसिटिव है, समझ गए ओके, हे, काड़ी निकला, काड़ी निकला हलो, प्रोफेशनल कूरियर्स सर, मेरा नाम मनी राम है, सर मेने कुलाबा से जुबलिहिज में परशुराम जी को कूरियर भेजा था, मैं उन्हें यह परस्थनल जाकर देना चाहता हूँ, आप उसे होल्ड पर रखे प्लीज, मैं आभी आकर आपसे मिलता हूँ फोन पर होल्ड नहीं होगा, आप आइडी प्रूप ले करके आए, तो बता देते हैं इसक्यूज में, यह पारसल मुझे वापस चाहिए था, दो मिल टूके, डिस्पैक स्रक्शन उतर है, ओके सुनिये, मैंने अभी आपको फोन किया था, कूरियर इस मनिराब ने किया था, ख़ड़ा आर्जेंट था, इसलिए हम खुद ले कर जाना चाहते हैं हमारा डिलिवरी बोय कूरियर और निकल चुका है, कूरियर बोय के फोन करके यही आने के लिए बोल दिजे प्लीज, यह हमारे रूल्स के खिलाब definitions, बात सुनिए, प्लीज, आप फोन करके बला लीज, अब ही कैसी बाते करते हैं, लैंस टाइम पर सब लोग आ जाता, अर् अरे सुनना मेरे एरिया की कुरियर देना मुझे येलो क्या हुआ फोन लगा लेप ट्राइफिक में फोन ने उठा रहा है आप फिर से कोशिश कीज़ लग जाएगा क्या आप भी जित कर रहा है ये लिस्ट देखिए अब तक चार लोगों को डिलिवरी हो चुकी होगी लिस्ट के मुताबित बात की डिलिवरी खार रोड खार डां कुरियर डिस्पैच हो चुका है उसके रूट का डिडिल मेरे पास है मैं उसके पीछे जा रहा हूँ कुछ करता हूँ सर उसे कुछ मत करना मुझे सिर्फ कवर चाहिए डोंट वरी मैं समाल लोंगा कुरियर बॉय परशचुराम के घर जाने से पहले इन एड्रसर पर जाकर डिलिवरी करेगा उसके पास हमारा इक इंपोर्टेंट पास है उसके पास हमारा एक इंपोर्टेंट पारसल है उसे किसी बीतरे भंसा कर रोक करके रखना हूँ गय टुरंत मैं तुरंत वहां आ reappौ और हाँ प्रफेश्नल कोरियस सर यहां लक्षमिनारान आप ही क्या बात है कुरियर आया है से साइन कर दीजे कुरियर आया है वो भी मेरे लिए सर साइन कर की जाए ना तुम्हें सुनाइ नहीं दे रहा है मेरा लड़कार हो रहा है उपर तुम्हें जरा सीबी देया है की नहीं कैसे इंसान हो भाई तू इधर देखो यह क्यों सर सेफ्टी के लिए बाई सिक्योरिटी मेरी दुकान में इतने सारे बैग है मैं उपर गया तब तक तुमने यहां से माल उडा दिया तो मैं क्या करूंगा आ रहा हूं मेटा आ रहा हूं अचा सुनो अगर कोई आता है तो बैक बेच देना लेफ्ट साइड में जो रखे हो है उस पर फिफ्टीन पसंट डिसकाउंट है समझ गया है बस इतना ही थू यहां एसफी लगेज का शॉप किदर है सर सर जल्दी साइन कर दीजे ना मुझे दूसरी जगा पारकर पेन है 1940 की निशानी है मेरे पिता जी की अब है क्या नहीं मर चुके हैं लेकिन पेन अभी तक है आरा हूं बेटा तेरी माँ तो कहा के सो ही होगी मुझे ही बार-बार जाना पड़ता है कुरियर जॉब से अच्छा रोड पे चना बेचना है सुनी यहां पे कोई कुरियर बॉय आया था कोई कुरियर बॉय नहीं आया और नहीं आएगा तो इतना गुसा क्यों करें ठीक से बूलिए ना बोला ना यार मैंने किसी कुरियर बॉय को नहीं देखा मुझे कुरियर वालों से अलरजी है बैक खरिदना चाहोगे 15% से लेडिस्टोग एक और यार था कुरियर दत्ॉर कोई बॉय नहीं आया एक पचाण आप वेट करता हूं मैं सब शबंगे आप चिंता पोटें परनेट तू बड़ा होने के बाद बहुत बड़े शौपिंग कॉम्प्लेक्स कमालिक बनेगा सुनिए जो यहां भी ओनर बैठे थे वह ओनर अरे 25 साल से मैं ही यहां का ओनर हूँ कुछ देर पहले हैं हापशेट पहने कुछ देर पहले अभी आहां पर कुरियर बोख्या खा था कुरियर बोख्या था पता नहीं कएसे निकल गया सर कैसा दिखता है कौन जट पनियों बलेक स्प्लेंडर है किधर गया? खार दांड़की डली से यूटन मारा, सर. तेरी, तो! गाले गुमा, गाले गुमा! गो, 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 गो! वे, प्राउंच शाट, ब्लाग मेंट! यह, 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 गाले गुमा, गाले गुमा! नजर रखना उस पर, तक तरी तो, कहां भिस हो गया यह? यहां क्रोमा बजर कहा है, बताएंगे? सिम्पल है, सीधे जाओके तक बिल दिखेगी, यूटन लेना, लेप जाके राइट ले लेना! हे, भगवान, थैंक्यू हां? सहर, मेरी एक मदद करेंगी क्या? बोलिया भई, आपके लिए तो मेरी जान हाजीर है. मेरे पास एक लेटर है, उसको पढ़के सुना देंगी. यह बेचरा भला आदमी लगता है, शाहिद इसे पढ़ना नहीं आता होगा. दीजे ना भई, मैं पढ़ देता हूँ. महाराजा श्री पूजनियक काली प्रसाजी को मेरा नमशकार. जन्द से लेकर अब तक आप जैसा इंसान मैंने कहीं नहीं देखा. समाज की सेवा के लिए शादी को मना करके आप रम्मचारी बन चुके हो और अब मेरी नजर में अब्दुल कलाम जैसे लग रहे हो. जन्ता के मन में घर बनाने वाले चिरन जीवी लगते हूँ, लोगों पर अहसान करने वाले रजनी कांत लगते हूँ, 16mm जैसे घूमते हूँ, 13mm जैसे बात करते हूँ, और 17mm जैसे लड़ते हूँ, अपनी लाइफ में मैं ना सुनने का आदी नहीं हूँ, अगर गलती से भी मुझे कुछ ऐसा दिखाई दिया या फिर सुनाई दिया, तो वो दुनिया से उट जाएगा, मांगने पर सब कुछ दान करने वाला करन है, लेकिन क्या आप हॉस्पिटल में जाकर किसी को किड़नी चाहिए क्या, किसी को आँखे चाहिए क्या, ऐसा पूछते हो, ऐसे इंसान को मैं किस लाम से बुलाओं? क्या हुआ भाई, कपड़ी को कड़क इस्तरी करने जैसा, आप कड़क क्यूं हो गए? आप कौन हो, आपका बेक्राउंड क्या है, ये लेटर किसने लिखा है आपको? बाहर देखो तो 45 डिगरी की धूप है, हाथ में 110 डिगरी की सुबह से लेका शाम तक कपरे साफ करके, इस्तरी करने की जिंदगी है मेरे, अगर कोई अच्छी शर्ट पहन के निकलो, तो कहां से खरीदा पूछते हैं, पर किसने इस्तरी की पूछते हैं क्या? तुमने तो क मेरे ऑंटर्टर्थ मेंने क्लिए छोद के लिटर लिखा, yeah majority, अगरे, मिलाक्ष कहां तो नहीं मिला- बिदी, खाना खालिया, नहीं यहाँ इने चालिया?одोरररररर्ण जल्दी खालिया, औरररर्ण प्रिश्य नहीं दिधी किसी से मिलना तो तयार होने के लिए आयों कैसी मीटींग क्या बात है अलुट है को बीटींग के बाद सबसे पहले आपको बताऊंगा ठीक है वैसे आप इतनी कमजोर क्यों लागरें शुरूबात के पहले दो महींनों में ऐसा होता है कुछ भी घ इ पुरी महसूस होने पर दॉक्टर ने टैबलेट्स खाने को दिये था ना क्या वो आपने ली नहीं ली में ली दी टैबलेट का है अरे बाबा ये टैबलेट अभी के लिए नहीं है रात को खाना खाने के बाद मैं ले लूँगी हमेशा कोई ना कोई बहाना दवाई भूल जाती है ये टैबलेट है ना यहाँ भगवान के पास रख देता हूँ बिना भूले खा ले ना ठीक है चलता हूँ बाई तो यहाँ क्यों टाइम वेस्ट करी घर पर लड़के वाले तुझे देखने आने वाले है ना वो लड़का यही मिलने वाला है ऐसा क्या तू तो बड़ी अडवांस निकली यार बहुत भूली बनती थी चल अच्छा है मैं उसे जानती हूँ क्या तेरे घर पर जो लड़का आता वही है क्या चिचे अच्छा तो वो आफिस का राजेश है क्या उसे राखी बानकर पांच साल हो गए अब बता भी ना यार कौन है वो कहां मिला मैंने उसे पहली बार देखा था जब वो मुझे कॉरियर देने आया था उसमें कुछ तो बात थी जो मेरे मन को भागी थी मैं जहां भी जाती थी मुझे फॉलो करता था लगता था वो भी बाकियों की तरह ही है लेकिन मैं गलत थी मैं उसके लिए इतनी स्पेशल थी कि वो मुझे रोज देखने के लिए आता था वो मेरे लिए कॉरियर का जॉब करने लगा मुझे इंप्रेस करने के लिए रोज कॉरियर ले आता था ये सारे कॉरियर्स वही भेजता है ये मैं कप का समझ चुकी थी तो स्वीट असल में मैं उसी वक्त विदा हो गई एक दिन उसने देखा हमारे दुकान से बहुत धुआ आ रहा है उसे लगा कि आग लग गई और शाहद मुझे कुछ हो गया वो इतना परेशान हुआ मुझे आज तक वो दिनियाद है उसकी आखों में मैंने अपने लिए प्यार देखा और तब ही से मैं उससे बेहत प्यार करने लगी मैं उससे प्यार करती हूँ या नहीं यह जानने के लिए उसने एक प्लान किया तो मुझे भी एक आइडिया आया और मैंने कहा कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ तो उसने भी मुझसे कहा कि वो किसी और से प्यार करता है बेचारा, वो तुससे प्यार करता और तू उसे सता रही है लवर को नहीं सताऊंगी, तो और किसको सताऊंगी तुझा है कुछ भी बोल, लेकिन ये गलत है, उसकी फीलिंग्स की कदर करना फीलिंग्स? सुभा न्यूस पेपर से पहले उसका लव लेटर आ गया था I love you, Kavya, ऐसे सीधा बोल दिया, सड़नली मा कमरे में आ गए Kavya जल्दी रेडी हो जा, मंदिर जाना है नहीं मा, आप जाएए न, ठीक है मा के जाने के बाद मैं फिर से लटर पढ़ने लगी मेरी तरह अगर तुम भी महसूस कर रही हो, तो शाम को थोड़ी देर के लिए कॉफी शॉप में आ जाना मैं तुम्हारा इंतिजार करूँगा प्लीस Kavya, I love you तुम्हारा कल्यान जिससे शादी करने वाली हो, उसी लड़के से मिलोंगी न इसलिए लड़का देखने आ रहा है, ये कहा कावya तु बहुत नौचे निकली या अब हमारी हिरोईन ही हिरो के लिए वेट कर रही है जल दी आओ, baby, my heart is beating प्यार करनी ये लगी मैं भी तुझ से प्यार में हो गई हो में दीवानी फिदा दिल ये तुझ पे, फिदा जान ये तुझ पे बना हुआ ना तुझ पे, हाई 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 जहां मैंने है तुझे, चुना मैंने है तुझे अब चुल ले तु मुझे, हाई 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 हाँ मिला जब तुझसे, पागल हूँ मैं तब से लब मैं करता हूँ तुझसे देखा तुझे जब से मर जाओ तुझे तब से नाब तेरा ही लब पे तेरा करूँ मैं इंतजार रहना पाऊँ मैं अब जुदा दिन तेरे जीन पूँझेने की दो बजहां अब चुनले तू मुझे इनियो वेटे जाहां मैने है तुझे चुना मैने है तुझे अब चुनले तू भी राजा मुझे हाँ वाच ही मैं देखूं जब देर तुझे हो जाए टेंशन मेरी बड़ जाए जाना सुननो जानी जाना ना फिक्र कभी करना रोज मिलने आऊंगी मैं मैं सचा आशिक हूँ तेरा प्यार है ये तेरा मेरा तिल में है तुझा में है तो होटों पे जिक्र तेरा हर जनम में ओ सनम में दो हूँ तेरी चाहा मैने है तुझे चुना मैने है तुझे अब चुले तू मुझे हाई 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 चाहा मैने है तुझे चुना मैने है तुझे अब चुले तुभी राजा मुझे हलो क्या यार निकला हम सब वेट कर रहे हैं ठीक ठीक है बचे हुवी कुरियर्स मेरे दोस्त को देकर आदे घंटे में पहुंचाऊंगा थीक है लेट मत करना जल्दी पहुंचाऊंगा ओके हलो विनयक कि आप बोले काम है बचे हुवी कुरियर्स तू दे देना मुझे कोड़ जाना है तेरी बात सही है यार पर आज मेरे एरिये की डिलीवरिस ही बहुत जादा है इसमेह मुझे शाम हो जाएगी सौरी यार किसी और को बोल दे हैं ठीक है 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 इसने ऐसा क्यों किया अब क्या करो हलो बोल क्या है अरे एक छोटी सी हेल्प कर देना मुझे अरजन्ट कोट में एक काम है तो मेरे कुरियर तू डिलीवर कर देगा क्या ए तो जानता है ना आज बहुत ज़रूरी काम है अरे जानता हूँ यार उस विनाएक ने भी अचानक ना बोल दिया बस एक ही दूसरी रू जाख अरे यू टर लेके आजाना अरे क्या यू टर लेने के लिए तीन किलोमीटर आगे जाना पड़ेगा तू इस तरफ आजा अरे यहां से यू तर नहीं ले पाऊंगा आगे से नौ इंट्री है यार साफ-साफ महरबानी करके कुछ दूसरी घचा है और यह मैं वो सब तक तक तेरे पास टाइम है वरना मैं चला जाओंगा तंशन मत लीजिए सर लाइटली लीजिए नो एंट्री आपके लिए मेरे लिए थोड़ी है मैं तो कहीं भी फुदक सकता हूं बस मुझे सौ की हरी पत्ति दिखाईए मैं जाकर फटाक से दे आता हूं यहां अर्टीसी अच्छा है यह ले यह बीस रुपया रख ले और यह उसको देते हैं अब ऐसे घूर क्या रहा है रोड क्रॉस कर ठीक से वरना गाड़ी के नीचे आकर मर जाएगा तो ठीक है यार तेरा टाइम खत्म हो गया चलता हूं एए अब वो निकल रहा है ठीक है सो रुपया दूंगा जाओ यह क्या पीटी उश्या की भाई की तरह भाग रहा है यह कुछ नहीं है सार पीटी उश्या की जगे इसको भागा आगे देखो यह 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 यहलो साफ ए सुनो हमारा एक पारसल दापके पास है हम कुरियर ओफिस से यह आ रहे हैं आपका बहुत पीछा किया वह हमें दे दीजिए आपको आई डि दिखाता हूं कौन सा पारसल परशुराम का पारसल परशुराम जी का पारसल जुबली हिल अरे अभी तो एक फ्रेंट को दे दिया सर क्या कहा है वह बहुत पास्ट है बहुत जल्दी पहुचा देगा अरे सुनो बोलो सर एक प्रब्लम हो गई है इस दरके ने पारसल किसी और को दे दिया और वही करो परशुराम एक गांधिवादी है सिक्योरिटी पंदोबस से उसे अलरजी है अकेला रहता है समस्या चाहे जो भी हो सीधे मेरे पास आजाना ऐसा मीटींग में कहता रहता है आपको परशुराम जी से माधा सर नमस्ते बोलिए सर हम दोग एक welfare center से आये हैं हमारे यहां है एक chemical factory है सर जिसका सारा west हमारे गाउं के तालाब में जाता है सर और उस तालाब का पानी सारे गाउं की लोग पीते हैं जिसकी वज़े से उस गाउं में काफी बीमारिया हो रही है factory owners से बात की है वो हमारी बात नहीं सुनते कलेक्टर को भी अर्जी दे चुके हैं लेकिन कोई जवाब नहीं आया सर अब आप भी कुछ कीजिए कंप्लेंट दिये हुए कितने दिन हो गए हलो उस पानी का इस्तिमाल उस गाओं के ही लोग करते हैं या आसपास के गाओं वाली भी करते हैं ये वही कलेक्टर हैं जो पहले पन्वल में रहता था सर आप हो आपको टीवी में देखता हूं सर आप तो जा गया हो देश को आगे बढ़ाने के लिए आपके जैसा आत्मी चाहिए सर कुरियर सर हाथ मिलाईए ना थांकियो सर मनी राम लक्षमी होस्पिट्ल कुलाबा तोड़ा पारी मिलेगा क्या अभी लातो अपके बढ़ाँ दोड़ा नाए अपके बढ़ाँ कर दो खुपार रहे हैं गौन हो तुम लोग क्या है? सर... सर मीटिंग में है अभी मैंने कुरियर दिया था जानता हूँ साइन करने के बाद सर मेरा पैन देना भूल गया पैन ही है ना? यह लो यह नहीं सर मेरा पैन चाहिए मुझे यह लो यार सर मेरी गर्फरेंड का पैन है वो हमेशा यहीं रहता है प्लीज दीजे ना सर समझ में नहीं आता तुझे देखिए आप ही नहीं समझ रहे हैं सर इश्क महबबत सर ठीक है ना? मीटिंग के बाद ले लूँगा यहीं हूँ मैं ओके? पहले जा यहां से क्या बात है बात कर रहा हूँ आप दक्का दे रहे हूँ आप जाईए बात में आऊँगा सर से पहन ले लूँगा मैंने बोला ना? जा यहां से आपका प्रॉब्लम क्या है? अरे सॉरी आपको चोड तो नहीं लगी सर सॉरी सर गल्दी से लगए एए काउनों तुम लोग? ए रुचा मेरी शित्ता बख करो वो कुरियर इंके हाथ नहीं लग राजाए यह भागो कुरियर नीचे लाइटा है ठरीनी मैं एचे लगए कि पाराइटा रात नहीं लगए कि आ यह कुरियर की आ अल्गए कि आप कर आपको कि दो ठटतलव औहना मूला फिर किए एप रिली है कर दो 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 कर आपकलो से, पोर्टेश, ओर्ट! आपकलो से, ओर्टेश, ओर्ट! कर एकिर। यह को नोजिवसे कर दो enrich पीछा करो उसका फोन तु स्विच ओफ आ रहा है खादी भवन में फोन करके पूछ ले ना वहां भी नहीं गया मरी राम नाम से कोई वाड़ बॉय था जिसने वो कुरियर भेजा लेकिन उस कुरियर में प्रिस्क्रिप्शन टैबलेट्स के लावा कुछ भी नहीं था सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन टैबलेट्स वाली कुरियर के लिए एक ग्रूप मुझे ढूंदते हुए आकर उसे क्यों पाना चाहेंगे पूरे शहर में पेट्रोलिंग चल रही है, सारे exit points चेक किये जा रहा है, we are already on the job. उस तरब देखो. जल्दी उठाव, जल्दी उठाव, हलो, हलो, सर, रगुनाची है क्या, प्लीज बात करवाईए, वो क्या है, आज उनका accident में देहान दोगे, देहान हो गया, उस कुरियर और कुरियर बॉय को तो मैं देख लूँगा, वो वाट बॉय जिन्दा ने रहना चाहिए, हूँ़ो! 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 वाट्स हैपनिंग सिर्, कुरियर भेशने वाले को मार दिया गया और लेने वाले यानि मुझे पर अटाक किया गया पता नहीं उस कोरियर भॉय का क्या हुआ होगा ये ढूलो उसको उस तरह ढूलो उस तरह क्या हो अकल्यान अभी तक नहीं आया लेट होता है तो फोन करता है मैंने फोन किया था फोन स्विच ओफ आ रहा है लड़की का फोन स्विच ओफ आ रहा है मतलब लड़का उसे भगा कर ले गया वही एक लड़के का फोन स्विच ओफ आ रहा है मतलब लड़की उसे भगा कर ले गई अरे ये क्या बोल रहा है तू मुझसे तो कहा कोई important काम है उसे तुम्हारा भाई और काम पे sister, for your kind information वो इस career job में लगा तो पैसा कमाने नहीं उस लड़की के लिए उसी लड़की से मिलने गया है काविया मुझे नहीं लगते कि अब वो आएगा ठीक है चलो पहा है अलो, वो कुरियर बॉय मेरी कस्टडी में है सर, आम चाहा कहोगे तस मिनिट में हाइंड आवर कर दूँगा, लक्षमी नारेंड का मेंटर है, सोच समझ कर देना, अके, आल टेक केर, थेंक यू सर, पूरी रात के नीद खरब कर रेटेंशन में डाव दिया तूने, आफ्टरार कुरियर बॉटने वाला एक महलूली इंसान है तू, इसका चो करना है मैं करूँगा, आपको एक कुरियर चाहिए था ना, चेक कर लीजिए, पैकेट पदल गया है, हूँ, पूरियर बॉई, अब मेरी कस्टडी में है, दस मिनिट में आप चाहको होगे, वहाँ एंडॉर कर दूगा, आप बेफिक्र रही है, दक्षमिनारेंड का बैठर है, सोच समझ कर देगा, प्राइब ऑुज लिए का बैठर है, भाइब में आपका बीजिए ट्वरानारेंध्र, देगे भाइब में एंड्रोफभराब्ग्र, दुमिनारेंगे, भाइब में एंड़। एंडूजारेंगे, वहाँ, लाँ प्यावेँ, एंड़ब ग्राइब लाएबारेंद्रिय ज झाल झाल मेरा नम मनी रामे को लावा के लक्षमी होस्पिटल में वाडवाय का काम करता हूं यहां बहुत अन्याय हो रहा है आपको कुछ करना हो कहावा भावा कि अ करता हूँ कर दों करता है यहाँ कर दो बावा कर दोह अज़ जिए डवाई खाली क्या अरे खालोंगी बबाँ दिए मत्काना क्यों क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्यों सब्सक्राइब अबट अब बाद है प्लीज कन यह बयाई? हलो? हुआ है जादी के बारा साल के बाद मेरी दीदी मा बनने वाली है और वो टैबलेट मैं अपने हाथों से खिलाने वाला था बच्चा पैदा करने के लिए लोग कितने सपने देखते हैं खबर लगने पर लोग कितने खुश होते हैं लेकिन तुम पैसों के लिए हैं बेट के अंदर ही मासुम बच्चों के जान ले लेते हो जान लेते हो जान लेते हो पसके पास जाकर तुम्हें क्या मिलेगा तुम्हें जितने करोण चाहिए उतने में दून दूना प्लीस मुझे चूरत हो तुम्हों की जान लेके बिजनेस करते हो मैं अakersा कभी नहीं होने दूना कभी नहीं होने दूना कौन है रे तू मेरी दस साल की मेहनत को और मेरे इस सपने को तू एक ही पल में मिठाना चाहता है शायद तो भोल गया कि मैं कौन हूँ उसे हमारे बारे में सब पता चल गया है सर अगर वो बच गया तो वो बचेगा तब ना एक्सिडेंट हुआ है केस बनाओ क्लोज करो स्मैश अंब झाल करिए में अगरे तो इस सक्थेटने करेए बचेँ क्या तो वो पुआ हुआ जह ही एक ही उओ खब गुआ हुआ जट लुआ हुआ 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 अगे शुराओ भेल वोब इंसान की बड़ी से बड़ी बीमारी का इलाज किया जा सकता है लेकिन पेट में मरे हुए महसुम बच्चे को वापस लोटा सकते हैं महिलाओं के गर्प पर आक्रमत प्रयोप करने वाले लोग अरेस्ट हो चुके हैं मा की ममता को चक्ना चूर करने वाले सारे डॉक्टर्स अरेस्ट हो चुके हैं आम इंसान डॉक्टर को भगवान मानते हैं, लेकिन कुछ डॉक्टर भगवान की नाम पर शैता निकलते हैं। गोरक धंदा करने वाले डॉक्टर्स को सरकार ने सजा दिये, ऐसे कुछ गलट डॉक्टर्स की वज़े से सारे डॉक्टर्स बदनाम नहीं होने चाहिए। एक कुरियर बॉय ने अपनी ड्यूटी अच्छे से निभाई, तो देश का समाज का इतना भाला हुआ। अगर हमारे देश की MP, MLA, मंत्री, आखिर प्रधान मंत्री भी बगाएर किसी स्वार्थ के अपना करतब्य पूरा करें, तो हमारे देश क्या कहलाएगा? सोने की चिडिया। उससे पढ़ा कर बड़ी डॉक्टर बनाई है, उनके आत्मा को शांती मिलेगी। प्लीज रखिए। प्लीज पांच मिनिट मैं आ रहा हूं, रुक जाओ। पांच मिनिट क्या पांच सिकंड भी नहीं रुकूंगी, आना है तो आओ और ना मत आओ। मेरी बात सुनो ना काविया, प्लीज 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 नो चांस, खादी भाहून में आओगे, खादी मिलेगी, काविया नहीं मिलने वाली, जाओ। मेरी बात तो सुनो काविया, प्लीज मेरी बात, सुनो काविया, हलो, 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 कट हो गया, ये कुरियर बॉय भी ना पागल है, परेशान कर दिया है मुझे, इजार करना है तो सीधा कर लेता, रोज कोई ना कोई बहाना, कुरियर, पारसल, पारसल, कुरियर, दिमाग खरा नहीं काव्या क्या हुआ महसुस नहीं हुआ फील नहीं है वो क्यों क्यों ठीक है चलो I love you काव्या अब चुले तू मुझे हाई हाई हाई